नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और पोर्टफोलियो के रिलेटेड। तो जिनका ये पोर्टफोलियो, इन्होंने अपना पोर्टफोलियो तो बिल्ड किया है एंड टोटल 11 स्टॉक इनके पोर्टफोलियो में है। उसके अलावा चार और स्टॉक को ये ऐड करना चाहते, जिनमें से फर्स्ट है डीमार्ट, देन है कैम्स, उसके बाद डिक्सन एंड उसके बाद है इन्फोएज। अभी चारों के चार अच्छे कंपनीज है एंड लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न प्रोवाइड कर सकते, बट पहले आपका पूरा पोर्टफोलियो देख लेते एंड उसके बाद जानेंगे कि आगे आपको क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए एंड कौन कौन से और स्टॉक्स को जो है वो आप ऐड कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो में। सो, इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो इन्होंने टोटल 26 लाख 55,000 का इन्वेस्टमेंट किया है एंड करेंटली इनको लॉस हो रहा है अपने पोर्टफोलियो में three lakh seventy five thousand का। तो परसेंटेज बेसिस पे 14% का लॉस है एंड करेंटली पोर्टफोलियो का जो वैल्यू है वो twenty two lakh seventy nine thousand का बन चुका है। तो इनके पोर्टफोलियो में टोटल 11 कंपनीज है, जिनमें से फर्स्ट कंपनी इनके पास है Balaji Amines, 81 stock total इनके पास है 3113 के लेवल पे। करेंटली 8% का हो रहा है इनको लॉस एंड अभी जो इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है तो वो तो ढाई लाख के ऊपर है, बट इन्वेस्टमेंट वैल्यू अभी इनका कम हो चुका है, बीस हज़ार का ऑलमोस्ट लॉस इनको हो रहा है। अभी Balaji Amines is a good company, but साथ ही साथ गुड कंपनी के साथ साथ आपको ये भी देखना चाहिए कि रिस्क कंपनी में कितना ज़्यादा इन्वॉल्व है, राइट? क्योंकि आप यहाँ पे एक पोर्टफोलियो बना रहे हो जहाँ पे आपको एक बैलेंस मेंटेन करके चलना चाहिए। तो बालाजी अमाइंस की अगर बात करें तो लास्ट दो क्वार्टर से ग्रोथ काफ़ी फास्ट आ रहा है। सेकेंडली जो सेक्टर है वो भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि एमाइंस के सेगमेंट में सिर्फ दो ही कंपनी है, डुओपोली है basically, Alkyl Amines and Balaji Amines. तो बालाजी अमाइंस कंपनी अच्छा है, ग्रोथ काफ़ी अच्छा है, बट क्योंकि कंपनी छोटा है एंड स्मॉल कैप कंपनी है तो फ्लक्चुएशन जो है आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकता है। रॉ मेटल में थोड़ा सा भी अगर फ्लक्चुएशन होगा तो कंपनी के मार्जिन में प्रेशर आ सकता है एंड मार्जिन में प्रेशर अगर आएगा तो प्रॉफिट भी कम हो सकता है। ओके, तो उस चीज़ के लिए पहले से आपको तैयार रहना चाहिए। एंड कैसे आप पहले से तैयारी कर सकते हो, सिंपली आप अपना अगर एलोकेशन को कंट्रोल में रखते हो तो वो सबसे ज़्यादा ठीक रहेगा। ओके, आपने ऑलमोस्ट 10% के आसपास का एलोकेशन प्रोवाइड कर दिया है, 9% के आसपास। तो मेरे हिसाब से आपने रिस्क काफ़ी लिया है बालाजी अमाइंस पे। अगर सही चला जाता है ये बेट तो ऑब्वियसली आपको रिटर्न काफ़ी बड़ा मिलेगा, बट अगर ये बेट जो है वो गलत चला जाता है तो आपको लॉस भी हो सकता है। ओके, तो इस वजह से कंपनी अपने अच्छा पिक किया, बट एलोकेशन जो है वो कंट्रोल में रखना चाहिए। देन इनके पास है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज एंड इधर पे two lakh sixty two thousand का इन्वेस्टमेंट है, अगेन दस परसेंट का एलोकेशन एंड करेंटली इनको तीस परसेंट का लॉस हो रहा है, सेवेंटी नाइन थाउजेंड का लॉस है। कंपनी तो अच्छा है एंड कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा है, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा करने का पॉसिबिलिटी है, but again I E x जो है ये एक मिड कैप कंपनी है, तो अगेन आपका जो एलोकेशन है पूरे पोर्टफोलियो बेसिस पे वो फोर फाइव परसेंट तक रहेगा, तो मेरे हिसाब से बेटर रहेगा। बट अपने Balaji Amines and I E X दोनों कंपनीज में नाइन टेन परसेंट करके एलोकेशन प्रोवाइड किया, जो कि पोर्टफोलियो में रिस्क को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। देन इनके पास है Jubilant food and Jubilant food में two lakh forty six thousand का इन्वेस्टमेंट है एंड सात परसेंट का इनको करेंटली लॉस हो रहा है। तो जुबिलेंट फूड भी एक अच्छा कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड ज़रूर किया जा सकता है। तीनों ही कंपनीज बहुत अच्छे, बट अगेन जुबिलेंट फूड भी एक मिड कैप कैटेगरी के अंदर ही आपको देखने को मिलेगा।
सो इधर पे भी अगर चार पाँच परसेंट तक एलोकेशन रहेगा तो मेरे हिसाब से रिस्क कंट्रोल में रहेगा, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड अप कर सकते हो। देन नेक्स्ट इनके पास कंपनी बजाज फाइनेंस एंड इधर पे जस्ट एक क्वांटिटी इनके पास है, छः परसेंट का लॉस हो रहा है एंड जस्ट आप कह सकते हो छः हज़ार के आसपास का इन्वेस्टमेंट है। तो जिस कंपनी में 10 परसेंट के आसपास एलोकेशन प्रोवाइड किया जा सकता है उसी कंपनी में आपने कम एलोकेशन प्रोवाइड किए, बाकी रिस्की वाले कंपनीज में आपने ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड की है। तो ओवरऑल आपका जो पोर्टफोलियो है एज ऑफ नाउ तो हाईली रिस्की देखने को मिलता है, बट साथ ही साथ हाईली रिवार्डिंग पोर्टफोलियो है, राइट। अगर आप सही चले जाते हो, आपका बीट सही जाता है तो काफ़ी बड़ा रिटर्न भी मिल सकता है। देन नेक्स्ट कंपनी है यहाँ पे L N T technology service, इधर पे बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है फोर लाख थर्टी थाउजेंड का एंड थर्टी वन परसेंट का लॉस भी इनको इधर पे हो रहा है, one lakh thirty five thousand का लॉस तो इसी कंपनी में हो रहा है। अभी कंपनी की अगर बात करें, बिजनेस की अगर बात करें तो कंपनी अच्छा है, बिजनेस अच्छा कर रहा है एंड बिजनेस में ग्रोथ भी देखने को मिल रहा है। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर होल्ड करेंगे तो थर्टी वन परसेंट का जो लॉस है वो रिकवर होने का बहुत ही हाई पॉसिबिलिटी है। बट बट अगेन जो कंपनी है तो इधर पे एलोकेशन आपने बहुत ही ज़्यादा प्रोवाइड किया, मोर देन फिफ्टीन परसेंट का एलोकेशन आपने प्रोवाइड कर दिया इस कंपनी में। अगर आपने स्टडी करके ली है तो ठीक है, एंड अगर आपको पता है कि एग्जैक्टली कंपनी बिजनेस क्या करता है एंड कैसा ग्रोथ आने वाला है, मार्जिन में क्या कोई यहाँ पे आप कह सकते हो गिरावट होगा, मार्जिन में प्रेशर रहेगा फ्यूचर में या नहीं, तो वो चीज़ अगर आपने एकदम डीपली स्टडी किया एंड फुल्ली आप कॉन्फिडेंट हो कंपनी को लेके तो आप होल्ड कर सकते हो। बाकी अगर आपने सिर्फ लिया है कि कंपनी अच्छा है, अच्छे रिटर्न दिया है कंपनी ने एंड बहुत ज़्यादा भाग गया था कम टाइम के अंदर काफ़ी ज़्यादा, तो उस वजह से अगर आपने ली है तो एलोकेशन को कम ज़रूर करने की कोशिश करना चाहिए। वैसे भी मैं दस परसेंट से ज़्यादा का एलोकेशन किसी एक कंपनी में प्रोवाइड नहीं करता, उससे रिस्क बढ़ जाता है पोर्टफोलियो में, चाहे कितना भी कन्विक्शन मेरा उस कंपनी में हो, तो मैं टेन टू ट्वेल्व परसेंट के बीच में ही एलोकेट करना प्रेफर करता हूँ। देन नेक्स्ट इनके पास कंपनी है माइंडट्री एंड इधर पे एक सौ एक शेयर इनके पास है, three lakh sixty seven thousand का investment, again more than ten twelve percent का एलोकेशन, ट्वेंटी वन परसेंट का लॉस हो रहा है। अभी कंपनी जो आपने पिक किया है माइंडट्री, कंपनी बहुत अच्छा है, कंपनी ग्रोइंग है एंड नेक्स्ट वन ईयर के अंदर हो सकता है कि माइंडट्री का नाम माइंडट्री ना रहे, एल टी I Mindtree हो जाएगा, क्योंकि मार्जर हो जाएगा एल टी I के साथ इसका। तो ओवरऑल दोनों ही कंपनीज अच्छे एंड ग्रोइंग कंपनीज है, I T sector में ग्रोथ काफ़ी रहने वाला है, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है, बट अगेन आपने एलोकेशन बहुत ही ज़्यादा दी है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास company is my trip and इधर पे इन्होंने अगेन बहुत इन्वेस्टमेंट की है एंड इधर पे three lakh fifty two thousand का इन्वेस्टमेंट है। हालांकि ये बेट एज ऑफ नाउ इनका सही गया है एंड ट्वेंटी फोर परसेंट का प्रॉफिट इनको हो रहा है एंड एट्टी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट है। अगेन कंपनी अच्छा ज़रूर है एंड आप कह सकते हो कि जो रिकवरी फेज इस टाइम पे चल रहा है ट्रैवल एंड टूरिज्म में, तो उससे काफ़ी बेनिफिट इस कंपनी को मिलेगा।
अभी क्योंकि इधर पे इनको प्रॉफिट हो रहा है तो हो सकता है कि लोगों को लगेगा कि ये बेट सही लिया है, कंपनी बिल्कुल सही चूज़ किया है। अभी अगेन कंपनी में कोई इशू नहीं है क्योंकि कंपनी लास्ट तीन चार साल से बहुत अच्छा कर रहा है। बट इशू इधर पे कि कंपनी है बहुत ही छोटा, सात से लेकर आठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, तो एक स्मॉल कैप कंपनी है। एंड अगेन एंड अगेन आपने स्मॉल कैप कंपनीज में बहुत ही ज़्यादा एंड हाई एलोकेशन प्रोवाइड की है। तो मुझे नहीं पता कि आपका एज कितना है, कितना रिस्क आप इस पोर्टफोलियो में ले सकते हो। अगर आप सिर्फ और सिर्फ mid cap and small cap के ऊपर फोकस करना चाहते हो तो हो सकता है कि आपको ये पोर्टफोलियो काफ़ी बड़ा रिटर्न दे जाए। बट अगर आप ओवरऑल पोर्टफोलियो के एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो, क्वालिटी पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो, जहाँ पे बहुत हाई रिस्क आपको नहीं लेना है, तो मेरे हिसाब से पहले ज़्यादा एलोकेशन आपको लार्ज कैप कंपनीज में प्रोवाइड करनी चाहिए, उसके बाद mid and small cap company में प्रोवाइड कर सकते हो। तो वो अगर डिस्क्रिप्शन में आपने लिखा होता कि कितना रिस्क ले सकते हो तो और भी अच्छी तरीके से मैं आपको गाइड कर पाता। बट uh, बाकी कंपनीज देख लेते हैं अभी। उसके बाद I R C T C and इधर पे इन्होंने टू लाख थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया है, ट्वेंटी सिक्स परसेंट का लॉस है, सिक्सटी वन थाउजेंड का लॉस है। कंपनी अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है, बट अगेन एलोकेशन बहुत ही हाई है। उसके बाद है Divi's lab and forty three thousand का इन्वेस्टमेंट है, इधर पे अभी कोई लॉस इनको हो नहीं रहा है ज़्यादा। बट लार्ज कैप्स के अंदर ये दो कंपनीज हमको देखने को मिला जो कि क्वालिटी कंपनीज है, Bajaj finance and Divi's lab, but इधर पे ही इन्होंने एलोकेशन सबसे कम दी है। Then है टाटा एलेक्सी एंड इधर पे two lakh thirty one thousand का इन्वेस्टमेंट है, नौ परसेंट का लॉस है, इक्कीस हज़ार का लॉस है। टाटा एलेक्सी एक बहुत ही अच्छा कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है। But EaseMyTrip and Tata Elxsi ये जो दो कंपनीज है इनके वैल्यूएशन यानी कि पीई रेशियो इस टाइम पे अगर देखेंगे वो हायर साइड में ज़रूर है, तो पीई की वजह से हो सकता है कि थोड़ा सा हम लोगों को जो टाइम करेक्शन है वो देखने को मिले या प्राइस करेक्शन देखने को मिल सकता है स्टॉक में। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी दीपक नाइट्राइट, इधर पे 107 शेयर्स इनके पास, टू लाख थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, उन्नीस परसेंट का लॉस है, फोर्टी फोर थाउजेंड का लॉस इनको हो रहा है। कंपनी अच्छा है, कंपनी स्ट्रॉन्ग है एंड मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है। एंड दीपक नाइट्राइट में क्योंकि एलोकेशन अपने हाई दिया है तो हो सकता है कि रिवार्ड भी बहुत ही अच्छा मिले, तो रिस्क ज़रूर थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि एलोकेशन काफ़ी है, बट रिवार्ड भी काफ़ी ज़्यादा मिलने का पॉसिबिलिटी है क्योंकि मैनेजमेंट वॉकिंग द टॉक है, जैसा वो बोलते हैं वैसा वो करके दिखाते हैं। तो दोस्तों ये थे इनके टोटल 11 स्टॉक्स। तो आपके हिसाब से ये पोर्टफोलियो कैसा है एंड इस पोर्टफोलियो में क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि इन्होंने जैसे कुछ बताया नहीं है कि इनका एज कितना है, कितना रिस्क ये ले सकते, या इसके अलावा और कोई पोर्टफोलियो है या इनका नहीं है, तो वो अगर हम जान पाते तो और भी बेटर तरीके से हम बोल पाते कि इस पोर्टफोलियो में क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए। बट अगर आप सिर्फ और सिर्फ mid cap and small cap company में फोकस करना चाहते हो तो भी आपको क्या करना चाहिए, आप 4 या 5% तक एलोकेशन प्रोवाइड कीजिए mid and small cap company में एंड थोड़ा नंबर ऑफ स्टॉक को बढ़ाने की कोशिश कीजिए। ओके, एक्सट्रीम केसेस जो होते हैं पोर्टफोलियो का वो ख़राब होते हैं, ओके, वो आप कह सकते हो बहुत ही हाईली रिस्की होते हैं। लाइक अगर एक्सट्रीमली डाइवर्सिफाइड होता है आपका पोर्टफोलियो वो भी सही नहीं है, एंड अगर एक्सट्रीमली यहाँ पे आप कह सकते हो कम डाइवर्सिफाइड होता है आपका पोर्टफोलियो तो भी आप कह सकते हो कि आपका पोर्टफोलियो अच्छा नहीं बनेगा, ओके। तो एक्सट्रीम केसेस में नहीं जाना है, आपको बीच में रहना है एंड लगभग आप 15, 18, 20 स्टॉक्स को लेके एक अच्छा पोर्टफोलियो बिल्ड कर सकते हो। तो अगर आपको क्वालिटी एंड स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाना है जहाँ पे आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, ओके, तो आप लार्ज कैप कंपनीज के ऊपर फोकस कर सकते हो, जिनके ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियो पोस्ट किया, प्लेलिस्ट में जा, जाइए आपको मिल जाएगा। वहाँ पे एशियन पेंट है, पिडिलाइट है, बजाज फाइनेंस है, then ICICI bank है, T C S है, H D F C bank है, इन्फोसिस है, उसके बाद डीवीज है जो कि आपके पोर्टफोलियो में है, डीमार्ट के ऐड कर सकते हो आप। टाइटन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है एंड uh, उसके अलावा एस्ट्रल जैसी कंपनी को पिक कर सकते हो, Polycab mid cap company but अच्छा कंपनी है, तो इन कंपनीज को पिक कर सकते हो अगर आपको एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाना है। बट अगर आपको ज़्यादा रिस्क लेना है एंड सिर्फ और सिर्फ mid and small cap company में निवेश करना है, आपको पता है कि वहाँ पे रिस्क ज़्यादा होता है, बट अब वो रिस्क लेने के लिए आप तैयार हो तो आप स्मॉल कैप कंपनीज की तरफ भी थोड़ा फोकस कर सकते हो। एंड ऑलरेडी आपके पोर्टफोलियो में तो ज़्यादातर स्मॉल कैप कंपनीज ही है, आप कुछ जो मिड कैप IT companies है उनके ऊपर फोकस कर सकते हो, लाइक हैप्पीएस्ट माइंड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपनी है, देन एक्रिसिल एक इंटरेस्टिंग कंपनी है, टारसन्स प्रोडक्ट एक इंटरेस्टिंग स्मॉल कैप कंपनी है। उसके अलावा अगर बात करें तो एक micro cap company R S L gear tech वो एक इंटरेस्टिंग कंपनी है। मिड कैप्स के अंदर लॉरस लैब्स इंटरेस्टिंग कंपनी है, देन यहाँ पे सारेगामा एक इंटरेस्टिंग कंपनी है अगर आप स्मॉल कैप के अंदर ढूंढना चाहते हो तो ये सारी इंटरेस्टिंग वाली कंपनीज है। एंड फाइनेंसिंग के अंदर आपको आवास फाइनेंशियल मिलेगा, एप्टस वैल्यू हाउसिंग फाइनेंस मिलेगा या होम फर्स्ट फाइनेंस मिलेगा, तो वो भी इंटरेस्टिंग कंपनीज है, तो उनको आप स्टडी कर सकते हो। अभी जिन कंपनीज का नाम मैंने आपको बताया तो अभी जाके खरीद लेना ऐसा नहीं है, आपको पहले कंपनीज का नाम जो है वो वॉच लिस्ट में लगाना है। जो भी आप यूज़ करते हो, Upstox ज़ीरोधा ग्रो, तो जो भी यूज़ करते हो वहाँ पे वॉच लिस्ट बनाना है अलग से, उनको ट्रैक करना है, उनके अर्निंग को देखना है। अभी जून का क्वार्टर खत्म हो चुका है तो ये कंपनी सारे जो है अपने रिजल्ट पोस्ट करेंगे, तो आप इनके अर्निंग को देखिए, अर्निंग अगर आपको अच्छी लगे एंड ग्रोथ अगर अच्छी लगे एंड मैनेजमेंट की तरफ से जो ग्रोथ गाइडेंस आएगा तो वो भी अगर अच्छा लगे एंड उसके ऊपर अगर आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो तो आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हो उन कंपनीज में, ओके। तो चलिए अभी देख लेते हैं आपका पोर्टफोलियो लॉन्ग रन में कितना वेल्थ बना करके दे सकता है। तो टोटल जो इन्वेस्टमेंट अभी इधर पे है वो है बाईस लाख अस्सी हज़ार का, क्योंकि लॉस होने के बाद पोर्टफोलियो का साइज इतना ही हो चुका है। अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न हम लेते हैं एटीन परसेंट का एंड दस साल के लिए अगर होल्ड करते हैं ये अपने पोर्टफोलियो को, तो after ten years current portfolio का जो साइज़ है वो 1.19 करोड़ का बन जाएगा। अगर इस 10 साल को आप 5 साल से और इंक्रीज कर देते हो, यानी कि टोटल 15 साल अगर होल्ड करते हो अपने पोर्टफोलियो को, तो आफ्टर 15 इयर्स 2.73 करोड़ का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हो। अभी पहले तो आप देखिए कि आपका टारगेट क्या है, कि आप कितने टाइम के अंदर कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते हो, ओके, कितना क्रिएट करना चाहते हो। अगर मान लो कि आप 15 साल के अंदर 5 करोड़ का वेल्थ क्रिएट करना चाहते हो तो वो तो 18% एवरेज रिटर्न के साथ पॉसिबल नहीं है। तो उसके लिए आपको small and mid cap company में बहुत ज़्यादा रिस्क लेना पड़ेगा, ओके, अगर आप रिस्क लेने के लिए तैयार हो तो।
बट अगर आपको यहाँ पे पंद्रह साल में 2.73 करोड़ से खुश हो तो 18 परसेंट के एवरेज रिटर्न के साथ वो बन जाएगा। उसके लिए आपको बहुत हाई रिस्क लेना पड़ेगा, वो नहीं है। आप लीडिंग एंड स्ट्रॉन्ग वाली कंपनीज में निवेश करके उतना रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हो, राइट। तो अभी आपको देखना है कि आप कितना रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो एंड उसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको पोर्टफोलियो में कितना रिस्क लेना पड़ेगा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आपके हिसाब से ये पोर्टफोलियो कैसा था एंड क्या कुछ चेंजेस इस पोर्टफोलियो में करना चाहिए, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर लेना एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन ज़रूर कर लेना फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे तो वो आपके साथ मैं शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.